जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अध्ययन मंत्र के YouTube Channel पर। मेरा नाम Rohit Vaidwan, आप हैशटैग बच्चापार्टी कुल मिलाकर अध्ययन मंत्र एक अभियान जिसमें बात हुई थी जिस दिन CTET हुआ था, और CTET जब हुआ था इस बार तो इस बात के साथ कि एक पेपर लीक हुआ जिस पर शायद सीबीएसई ने नजरअंदाज करते हुए बात, और इस तरीके से अब फिलहाल एक नई चीज जो आपके सामने, जो शायद बहुत पहले नोटिस आ गया था, किसी की नज़रों में नहीं आया था, वो नज़रों के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सीबीएसई इसका क्रेडिट लेना चाहते हैं कि उन्होंने इस बार भी CTET को बहुत बेहतरीन तरीके से अट्ठारहवें एडिशन को पूरा करा दिया है। इस बात का एक्सेप्ट किए बिना कि आपका पेपर वन जो है वो पहले से लीक हो चुका था, जिस तरीके को किसी को नहीं, आप इस बात पर आप चाहे सीबीएसई सेंटर चले जाइए, कुछ भी कर लीजिएगा, उन्हें कुछ प्रूफ दिखाते हैं तो वो कहते हैं नहीं हमारे पास ऐसी कोई खबर नहीं है, जबकि ऐसा हो नहीं सकता कि ऐसी खबर ना आवे, क्योंकि जब पूरा हिंदुस्तान जानता है कि ऐसा कुछ हुआ तो ऐसे सीबीएसई क्यों नहीं पता चलेगा। खैर उस बात को भी मैं बता दूं अभी फिलहाल तो एक चीज जो आपके सामने है जो मेरे को बतानी थी, ये है सीबीएसई कहते हैं कि मैंने कंडक्ट कराया जो 18 एडिशन ऑफ CTET सक्सेसफुली, उसमें जो रजिस्टर्ड कैंडिडेट हुए हैं उसमें रजिस्टर्ड कैंडिडेट नौ लाख अट्ठावन हजार, इस बार पेपर वन का कैंडिडेट कम हुआ है, लगभग लगभग उसका डबल हुआ है पेपर टू सिक्स टू एट के लिए। और आप ये समझ जाते होंगे जो सिनेरियो उल्टा हुआ करता था वो इस बार बिल्कुल क्या हो गया अलग, क्योंकि पहले पे, पेपर वन ज्यादा होता था। अगर इस बात को आप नहीं समझेंगे तो आपको मैं वो वाला भी दिखा देता हूँ यहाँ। तो लगभग अगर आप देखेंगे तो यहाँ लगभग ये दोनों क्यों सेम हुआ करते थे, उसके पीछे रीजन था क्योंकि बीएड स्टूडेंट पेपर वन के भी फॉर्म भरते थे, लेकिन जब से बीएड बाहर निकला है तो पेपर वन वाले स्टूडेंट क्या हो चुके हैं बाहर, तो पेपर वन से बाहर हो चुके हैं बीएड वाले, तो उन्होंने फॉर्म नहीं भरा। और उसका सिनेरियो आपके सामने यहाँ है कि इस बार पेपर वन लगभग दस लाख और सत्रह, और टोटल जो जैसे मैंने पिछली बार भी बताया था उस दिन भी, इस बार भी छब्बीस लाख के आसपास, तिरानवे अगर कर दोगे तो सत्ताईस लाख के आसपास फॉर्म भरे गए हैं, जिसमें से कहना चाहते हैं कि चौरासी प्रतिशत कैंडिडेट जो हैं वो एग्जाम देने आए हैं, तो लगभग लगभग बाईस लाख के आसपास फॉर्म जो है दिए गए हैं। और बस इन्होंने ये बोल दिया कि पेपर में कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, जो पेपर है वो बिल्कुल बढ़िया हुआ है। और ये उनका ही प्रेस रिलीज नोट है जो इक्कीस तारीख को जारी हुआ था, शायद आपको में से, और ये अगर आप ढूंढने जाएंगे तो आपको मतलब किसी ने निकाल लिया तो अलग है, अदरवाइज ये आपको न्यूज एंड इवेंट में कहीं पर भी ऐसा दिखाई नहीं देगा। पब्लिक नोटिस में ये प्रेस रिलीज था जो बिल्कुल अलग था, जो इसकी वेबसाइट पर आपको देखने को नहीं मिलता। अब आप सोचेंगे इस वीडियो का मतलब क्या है। देखिए इस वीडियो का मतलब है यही कि हर बार, इस बार भी CTET में, मतलब पिछली बार अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ CTET में लगभग उनतीस लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था, इस बार लगभग सत्ताईस लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है। तो इसी तरीके से आप समझते रहिएगा, फॉर्म पे फॉर्म भरते रहिएगा, ना तो वैकेंसी आती ना कुछ, लेकिन कुछ दिनों बाद आपको एक अनाउंसमेंट आएगा और कुछ वीडियो बनाते हुए चैनल फिर फटाफट आएंगे, आ गया CTET का उन्नीसवां एडिशन, फटाफट भरिएगा फॉर्म, नहीं भरोगे तो हो जाएगा, ये गलती करोगे तो पेपर फेल हो जाओगे। अरे यार बताओ, पास करके मेहनत करके क्या मिल रहा है? मिल ये रहा है कि हमारे पास ना तो वैकेंसी मिल रही, हमें मिल क्या रहा है सिर्फ और सिर्फ टेट एग्जाम का नोटिफिकेशन, बारह सौ पंद्रह सौ रुपये दो, खुश रहो। बाकी कुछ चीज़ें समझाने की नहीं होती, समझने की होती, बाकी आप समझदार हैं। लेकिन ये वाली बात के साथ अब मान के चलेगा कि इन्हें पेपर लीक से कोई मतलब रहा नहीं है। कुछ दिनों में आपके सामने रिजल्ट ही आ जाएगा। हो सकता है बारह या पंद्रह तारीख तक आपके सामने सत्रह तारीख को रिजल्ट भी आ जाए। ठीक है, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ध्यान रखिएगा। आपका काम पढ़ना है, पढ़ते रहिएगा, हमारा काम पढ़ाना है, पढ़ाते रहेंगे, लेकिन कुछ मुद्दों पर सवाल उठाना और अपनी वो कहते हैं ना, आवाज़ उठाना भी जरूरी है। Thank you.